नमस्कार, मैं राजेश एक बार फिर उपस्थित हूँ कक्षा आठ रुचिरा भाग तीसरा का पाठ बारह लेकर। पाठ का नाम है क रचति क रक्षितः। क रक्षति का अर्थ होता है कौन रक्षा करता है और क रक्षितः का अर्थ होता है कौन रक्षित है, अर्थात जिसकी रक्षा की जाए। प्रस्तुत पाठ में पर्यावरण और स्वच्छता के बारे में बताया गया है। इस पाठ को समझने से पहले आपको पहले इसका शब्दार्थ अच्छे से समझना होगा। आप लोग इसका शब्दार्थ अच्छे से याद कर लेंगे ताकि आपको इस पाठ को समझने में कठिनाई न हो। तो चलिए इस पाठ को शुरू करते हैं और इसका हिंदी मीनिंग समझते हैं।
क रक्षति क रक्षितः। क रक्षति अर्थात कौन रक्षा करता है और क रक्षितः अर्थात कौन रक्षित है, अर्थात जिसकी रक्षा की जाए। प्रस्तुत पाठ में स्वच्छता तथा पर्यावरण सुधार के बारे में बताया गया है। तो चलिए इस पाठ को शुरू करते हैं। <clears throat> ग्रीष्मऋतौ सायंकाले विद्युत भावे प्रचंड उष्णता पीड़ित वैभव गृहात् निष्क्रामति। देखिए ग्रीष्मऋतौ यानी ग्रीष्म ऋतु में सायंकाले शाम को विद्युत भावे यानी बिजली के अभाव में प्रचंडोष्णा यानी प्रचंड गर्मी पीड़ित वैभव गृहात् निष्क्रमति मतलब पीड़ित होकर अपने घर से वैभव निकला। ठीक है, एक बार फिर से इसका हिंदी अर्थ समझ लीजिए कि ग्रीष्म ऋतु में शाम को बिजली के अभाव में वैभव पीड़ित होकर अपने घर से निकला। और वैभव अब कहता है, अरे परमिंदर यानी हे परमिंदर, अपि त्वमपि विद्युत भावेन पीड़ित बहिरागत, क्या तुम भी बिजली के अभाव में पीड़ित होकर बाहर आए हो? परमिंदर कहता है, आम मित्र, हाँ मित्र, एकतः प्रचंड प्रचंडात पकाला, एक तो तेज गर्मी, प्रचंड प्रचंडात पकाला मतलब तेज गर्मी, अन्य और अंतश्च विद्युत भाव परम बहिरागत्यापि पश्यामि यत् वायुः तु सर्वथावरुद्ध। एक तो तेज गर्मी और दूसरा बिजली का अभाव, परम यानी परंतु, बाहर आकर भी देखता हूँ कि हवा यानी वायु का वेग जो है बिल्कुल ही रुका हुआ है। सत्यमेवाक्तम यानी सत्य ही कहा गया है। क्या कहा गया है? प्राणिति पवनेन जगत सकलम, यानी हवा जो है सबसे ज़्यादा मूल्यवान है। सभी के लिए हवा जो है मूल्यवान है। सृष्टि निखिला चैतन्यमपि, क्योंकि हवा से संपूर्ण जीवन चैतन्य है। क्षणमपि न जीव्यते बिना सर्वातिशायी मूल्य पवन, यानी हवा के बिना क्षण भर भी जिया नहीं जा सकता। एक बार फिर से इसका हिंदी अर्थ समझिए कि हवा सबसे ज़्यादा मूल्यवान है क्योंकि हवा से संपूर्ण जीवन चैतन्यमयी है। हवा के बिना क्षण भर भी जिया नहीं जा सकता। अब विनय, विनय कहता है अरे मित्र, यानी हे मित्र, शरीरात न केवलम स्वेद बिंदव अपितु स्वेद धारा इव प्रस्रवन्ति स्मृति पथमायाति शुक्ल महोदय रचित श्लोक। देखिए, शरीरात न केवलम माने शरीर से न केवल स्वेद बिंदवा यानी पसीने की बूंदे, अपितु स्वेद धारा इव प्रस्तावंती मतलब शरीर से न केवल पसीने की बूंदे बूंदे नहीं बल्कि श्वेत धारा पसीने की धारा की तरह बह रही है। स्मृति पथ्यायति यानी याद आ रहा है। शुक्ल महोदय रचित श्लोक, शुक्ल महोदय के द्वारा रचित श्लोक। और कौन सा श्लोक उनको याद आ रहा है यहाँ पर बताया गया है। देखिए, तप्तैर्वा तप्तैर्वा घातैरवितुम लोकान नभसी मेघा। देखिए, तप्तैर्वा ता घातैर्वितम यानी आकाश में बादल उसी प्रकार दिखाई नहीं देते। लोकान नभसी मेघा मतलब आकाश में उसी प्रकार बादल नहीं दिखाई देते। आरक्ष आर छिवि भाग जना इव समय नैव दृश्यन्ते। इस पर मतलब बताया गया कि उसी प्रकार नहीं दिखाई जैसे पुलिस विभाग के लोगों के समान समय पर दिखाई नहीं देते। कैसे समय में? जैसे लू के आघात से बचाने के लिए, लू के आघात से बचाने के लिए। एक बार फिर से समझिए, आकाश में बादल उसी प्रकार दिखाई नहीं देते जैसे पुलिस विभाग के लोगों के समान समय पर दिखाई नहीं देते। कैसे समय में? लू के आघात से बचाने के लिए।
अब है परमिंदर। परमिंदर देखिए, परमिंदर। आम अद तु वस्तुतः एव, हाँ आज तो वस्तुतः ही। निदाघ नहीं देखिए, निदाघतापत पतपतस्य यानी ग्रीष्म के ताप से, याति तालु ही शुष्क ताम यानी ग्रीष्म के ताप से यानी गर्मी के ताप से दुखी मनुष्य का तालु जो है, ठीक है, दुखी मनुष्य का तालु सूख जाता है। पुसो भयार्दित स्वदेव जाति वपु, डरे हुए मनुष्य के समान पसीने से तर हो जाता है। ठीक है, एक बार फिर से देखिए इसका हिंदी मीनिंग। निदाघता पतपतस्य यानी ग्रीष्म के ताप से दुखी मनुष्य का तालु यानी मुंह के अंदर का भाग जो है सूख जाता है और डरे हुए मनुष्य के समान पसीने से तर हो जाता है। अब है जोसेफ। जोसेफ क्या कहता है? जोसेफ कहता है कि मित्राणी यानी हे मित्र, यत्र तत्र यानी जहाँ तहाँ, बहुभूमि बहुभूमिक भवनानाम यानी बहुमंजिलों, ठीक है, बहुमंजिलों भूमिगत मार्गाणाम विशेषतः विशेषतः मेट्रो मार्गाणाम उपरि गमि उपरि हाँ, उपरि गमि सेतूनां मार्गे इत्यादीनां निर्माणाय वृक्षा कर्तयन्ते। जहाँ तहाँ बहुमंजिली इमारतों के भूमिगत मार्ग के विशेष करके मेट्रो मार्ग के ऊपरी सेतु अर्थात मेट्रो सेतु यानी मेट्रो पुल अर्थात फ्लाईओवर के रास्ते आदि के निर्माण के लिए निर्माण के लिए पेड़ काटे जा रहे हैं। तर्हि अन्यत्र किम किमपेक्ष्य अस्माभिः, तो अन्य की अपेक्षा क्या की जा सकती है। वयम तो विस्मित पंत एवं, हम तो भूल ही गए हैं, हम तो भूल ही गए। आगे एकेन यानी एकेन मतलब एक, ठीक है, शुष्क वृक्षेण यानी सूखे वृक्ष के द्वारा, एकेन शुष्क वृक्षेण दहामानेन वह्निना, दह्यते तद्वनं सर्वं कुपुत्रेण कुलम यथा। मतलब एक सूखे वृक्ष के द्वारा कैसे, वृक्ष के द्वारा मतलब कैसे वृक्ष के द्वारा, तो जलते हुए अग्नि के द्वारा, जलते हुए अग्नि के द्वारा संपूर्ण वन जलाया जाता है। जिस प्रकार एक कुपुत्र <clears throat> संपूर्ण कुल का नाश कर देता है, जैसे एक एक जो पुत्र होता है, जो कुपुत्र जिसको कहते हैं, जो अच्छा नहीं होता उसको कुपुत्र भी बोलते हैं। जैसे जिस प्रकार एक कुपुत्र संपूर्ण कुल का नाश कर देता है, उसी प्रकार एक सूखा पेड़ अग्नि के द्वारा जलाए जाने पर संपूर्ण जंगल को जला देता है। अब है परमिंदर। परमिंदर परमिंदर आम एतदपि सर्वथा सत्यम। हाँ, यह भी बिल्कुल सच है। आगच्छन्तु, आइए, नदी तीरम गच्छामः, आइए नदी के किनारे चलते हैं। तत्र चेत कांचित शांति प्राप्तुम सक्षेम, वहाँ शांति प्राप्त करते हैं। तो नदी के किनारे जाने की इच्छुक बालक, <clears throat> ठीक है, नदी तीरम गंतुम, नदी तीरम गंतुम गंतु कामा बाला यत्र तत्र अवकर भंडारम दृष्ट्वा वार्तालाप कुर्वन्ति। यहाँ वहाँ मतलब जहाँ तहाँ कचरे का ढेर देखकर बातचीत करते हैं। आगे जोसेफ, जोसेफ कहता है, जोसेफ, जोसेफ क्या कहता है? पश्यन्तु मित्राणि यत्र तत्र प्लास्टिकस्य युतानि अन्यत्र चावकरम प्रक्षिप्तमस्ति। यानी जोसेफ कहता है कि हे मित्रों, देखो जहाँ तहाँ प्लास्टिक की थैलियाँ और दूसरा कचरा भी फेंका हुआ है। कथ्यते यत् स्वच्छता स्वास्थ्यकरी परं वयं तु शिक्षिता अपि अशिक्षिता इवाचराम अनेन अनेन प्रकारेण। कहते हैं कि स्वच्छता स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। देखिए कथ्यते यानी कहते हैं कि स्वच्छता जो है स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। परम यानी परंतु, परंतु हम तो पढ़े लिखे होते हुए भी अनपढ़ की तरह आचरण व्यवहार कर रहे हैं। इस अनेन प्रकारेण यानी इस प्रकार, अब डॉट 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 है यानी आगे कुछ कहने कहने से पहले ही वैभव बोलता है। और वैभव क्या कहता है बीच में, वैभव कहता है कि गृहाणि तु अस्माभिः, घर तो हमारे, नित्यं स्वच्छानि क्रियन्ते परम किमर्थं स्वपर्यावरणस्य स्वच्छता प्रति ध्यानं न दीयते। गृहाणि तु अस्माभिः नित्यं स्वच्छानि क्रियन्ते, यानी घर तो हमारे द्वारा प्रतिदिन साफ किए जाते हैं, परम यानी परंतु, किमर्थं स्व पर्यावरणस्य स्वच्छता प्रति ध्यान न दीयते, परंतु किस कारण से हम अपने पर्यावरण के प्रति सफाई के लिए ध्यान नहीं दे पाते, नहीं देते। ठीक है, अब विनय, विनय कहता है, विनय कहता है कि पश्य पश्य यानी देखो देखो, उपरित इदानीमपि अवकर मार्गे क्षिप्यन्ते। अवकर एक देखो देखो यानी ऊपर यानी छत से, ऊपरित यानी ऊपर से यानी छत से, इदानीम अवकर मार्गे क्षिप्यन्ते यानी मार्ग पर कचरा फेंका जा रहा है। ठीक है, कचरा फेंका जा रहा है। आहूय, आहूय महोदय यानी पुकार कर, हे महोदय, हे महोदय, कृपा करू मार्गे भ्रमदभ्य यानी कृपा करके रास्ते पर घूमने वालों पर कृपा करो। एतत् तु सर्वथा अशोभनम, यह तो बिल्कुल गलत कार्य है, यह तो बिल्कुल गलत कार्य है। अस्मद शोभ्यम यानी बाल बालेभ्य भवती सदृश एवं संस्काराद्रिय, हम जैसे बालकों को आप जैसी महिलाओं के द्वारा इस प्रकार संस्कार दिए जाएंगे। तब रोजलिन, रोजलिन कहती है आम पुत्र यानी हाँ पुत्र, सर्वथा सत्यम वदसि, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। क्या कह रहे हो? क्षम्यन्ताम, माफ कीजिए, इदानीमेव गच्छामि। रोजलिन नीचे आकर अपने द्वारा फेंका हुआ इदानीमेव गच्छामि। रोजलिन आगत्य बाले साकं स्वक्षिप्त स्वक्षिप्त मौकरम मार्गे विकीर्ण मन्यदवकरम चापि संग्रहम अवकर कंडोले पात्यति। अवकर कंड यानी कचरा पेटी, ठीक है। तो अपने द्वारा फेंका हुआ कचरा, रास्ते पर फैला हुआ कचरा और भी अन्य कचरा, कचरा पात्र में वो डालती है।
आगे बाला, एवमेव जागरूकतया एव प्रधानमंत्री महोदयानां स्वच्छताभियानमपि गतिं प्राप्स्यति। इसी प्रकार जागरूकता से ही प्रधानमंत्री के स्वच्छता अभियान स्वच्छता अभियान गति को प्राप्त करेगा, अर्थात आगे बढ़ेगा। विनय कहता है पश्य पश्य तत्र धेनु, पश्य पश्य यानी देखो देखो, <clears throat> तत्र धेनु यानी वहाँ गाय, शाक फल नामावरणम नामावरणे स प्लास्टिकस्य स्यूतमपि खादति। यह मतलब शाक फल यानी साग सब्जी और फल के अवशेष तथा प्लास्टिक की थैलियों को भी गाय खा रही है। यथा कथंचित् निवारणीय ऐसा, इसको हमें जैसे भी हो रोका जाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद मार्गे कदली फल विक्रेताराम दृष्ट्वा बाला कदली फलानि कृत्वा, मतलब रास्ते पर मार्गे, देखिए कदली फल यानी केले के फल ना, हाँ, मार्गे मतलब मार्ग में यानी रास्ते में, तो रास्ते पर केले बेचने वाले को देखकर बालक केले खरीद कर, ठीक है, बालक केले खरीद कर धेनु माह्वयन्ति भोजयन्ति च, गाय को बुलाते हैं और उसे भोजन, गाय को बुलाते हैं और उसे केले खिलाते हैं, ठीक है। मार्गात मार्गात प्लास्टिकस्यूत तानि चापसार्य पिहिते अवकर कंडोले क्षिपन्ति, और रास्ते से प्लास्टिक की थैलियाँ उठाकर कचरा पात्र में डालते हैं, ठीक है। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे परमिंदर, परमिंदर प्लास्टिकस्य मृत्तिकायां लयाभावात् अस्माकं पर्यावरणस्य कृते महती क्षति भवति। प्लास्टिक की मिट्टी में विलीन होने के अभाव के कारण हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही बड़ी हानि होती है। पूर्वं तु कर्पासेन, पहले तो, पूर्वम यानी पूर्व यानी पहले, पूर्वं तु कर्पासेन पहले तो कपास, पहले तो कपास चर्मणा यानी चमड़े से, लौहेन यानी लोहे से, लाक्ष्य यानी लाख से, मृत्तिकाया यानी मिट्टी से, काष्ठेन यानी लकड़ी से, वा निर्मितानि वस्तूनि एव प्राप्यन्ते स्म, लकड़ी से निर्मित वस्तुएँ हमें मिलते थे। अधुना तत्स्थाने प्लास्टिक निर्मितानि वस्तूनि एव प्राप्यन्ते, परंतु आज प्लास्टिक की बनी हुई सारी वस्तुएँ हमें प्राप्त होती है। वैभव आम घटिकाम अन्यानि बहुविधानि पात्राणि। देखिए आम घटिकाम यानी हाँ घड़ी का फीता, अन्य बहुविधानि पात्राणि और अन्य प्रकार के बर्तन, कलम में इत्यादि यानी कलम इत्यादि सभी, सभी तो, सभी तो यानी सभी तो प्लास्टिक निर्मितानि भवन्ति, सभी तो प्लास्टिक के बने हुए हैं। जो हम पेन से लिखते हैं वो भी प्लास्टिक के बने हुए हैं। तब जोसेफ बोलता है आम यानी हाँ, अस्माभिः पितरो शिक्षकाणां सहयोगेन प्लास्टिकस्य विविध पक्षा विचारणीय, यानी हमारे द्वारा माता पिता के सहयोग से, शिक्षक के माता पिता और शिक्षकों के सहयोग से, ठीक है, प्लास्टिक के विविध पक्ष के बारे में विचार किए जाने चाहिए। पर्यावरण स पशव अपि रक्षणीय, ठीक है, पर्यावरण स पशव अपि रक्षणीय यानी पर्यावरण के साथ साथ पशुओं की भी रक्षा करनी चाहिए। आगे है देखिए ब्रैकेट में लिखा है, ब्रैकेट में लिखा है कि एव मेवालपंत सर्वे नदी तीरम प्राप्ता, ठीक है, इस प्रकार बातचीत करते हुए बालक नदी के किनारे जाकर, नदी तीरम प्राप्त नदी नदी जले निमज्जन्ति भवन्ति गायन्ति च, नदी के किनारे जाकर नदी के जल में डुबकी लगाते हैं और गाते हैं। ठीक है, क्या गाते हैं? सुपर्यार, देखिए सुपर्या वर्ण वर्णेनास्ति जगत सुस्थित रख सके, यानी अच्छे पर्यावरण से ही संसार की अच्छी स्थिति है। हे सखी यानी हे मित्र, एक बार फिर से समझिए इसको, अच्छे पर्यावरण से ही संसार की अच्छी स्थिति है। हे मित्र, जगती जय माना नाम संभव संभवो भुवि, यानी केवल पृथ्वी पर ही लोगों का जीवन संभव है। तब सभी लोग कहते हैं, सर्वे यानी सभी लोग क्या कहते हैं कि अतिवान अतीवानंद प्रदोयम जल विहारम, यानी अत्यधिक आनंददायक है।
अत्यधिक आनंददायक है यह जल विहार। यह जल विहार जो है अत्यंत ही आनंददायक है। इस पानी में खेलना, मस्ती करना बहुत ही आनंददायक है। ये इस प्रकार आपका पाठ समाप्त हो गया।